हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड काफ़ी सारी डिमांड आ रही थी कि PI42 को ऐड कर दिया जाए, तो मैंने ऐड कर दिया है। एंड अब आप Algo Trading कैसे कर सकते हैं इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। एंड अगर कुछ मिस हो जाता है तो नेक्स्ट वीडियो आ जाएगी, या कोई नया फीचर ऐड होता है तो नेक्स्ट वीडियो आ जाएगी। इसके अंदर मैं बेसिकली आपको ये बताऊंगा कि एपीआई ऐड कैसे करते हैं, Algo Trading कैसे करते हैं। एंड मल्टी अकाउंट में आपको ट्रेडिंग करनी होती है तो सेम एपीआई आप मल्टी टाइम ऐड करोगे। सपोज मानो कि आपके पास पाँच एपीआई है, <clears throat> आपके पास पांच अकाउंट है, तो आप पांच अकाउंट की एपीआई ऐड कर दोगे और जो ऑर्डर आप लगाओगे वो पांचों अकाउंट में जाएंगे, जो कि बहुत डिमांडिंग होता है कि भाई मल्टी अकाउंट मैनेज करना है। तो ये रहा एक्सचेंज। सबसे पहले आपको यहाँ आना, अपनी एपीआई क्रिएट कर लेनी है। दिखा देता हूँ मैं आपको। आप जैसे एक्सचेंज पे आओगे, माई प्रोफाइल पे क्लिक करोगे, एपीआई मैनेजमेंट पे क्लिक करोगे, आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा। क्रिएट एपीआई पे क्लिक कर देना, आपके सामने पॉपअप आ जाएगा, आपसे वेरिफिकेशन करवाएंगे, ओटीपी वगैरह, और एपीआई क्रिएट करके दे देंगे। एपीआई क्रिएट करते वक्त एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको रीड और ट्रेड फ्यूचर इनेबल कर देना है, अदरवाइज आप ट्रेड फ्यूचर इनेबल नहीं करोगे तो ऑर्डर नहीं जाएंगे। ठीक है जी। साथ में आपको ये आईपी डालना है, ये हमारा आईपी है, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हमारी सपोर्ट टीम से भी ले लोगे अगर आपको नहीं मिल रहा तो। आपको ये आईपी भी डालना है, वाइट लिस्ट करना है, क्योंकि ऑर्डर जो आएंगे वो हमारे आईपी से आएंगे, अदरवाइज अगर आप आईपी नहीं डालते तो ऑर्डर ये लेंगे नहीं। तो ये सारी चीज़ें कर लोगे तो ये आपको दो चीज़ें देंगे, एपीआई की देंगे और सीक्रेट की देंगे। उसको हमारे प्लेटफॉर्म पे जाना है, आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको डैशबोर्ड के आइकन पे क्लिक करना है, आप इस पेज पे आ जाओगे। यहाँ आने के बाद आपको एपीआई क्रेडेंशियल पे क्लिक करना है और एपीआई क्रेडेंशियल पे क्लिक करने के बाद ऐड एपीआई पे क्लिक करना है और यहाँ पर PI42 search करना है, फाउंड कर, फाइंड करना है, ये रहा, एंड ऐड एपीआई पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको नाम डालना अपनी एपीआई का, तो आप कुछ भी डाल सकते हो, जैसे एज एग्जांपल API 1, आपके पास मल्टी एपीआई तो API 1 और उसकी एपीआई की और सीक्रेट की, ऐसे डाल देना और सेव कर देना है। सेव करने के बाद काम खत्म नहीं होता, बैक जाना है आपको। और यहाँ पर मेरे पास ऑल एपीआई दिख रही है आपको, काफ़ी सारी एपीआई है। आपको क्या करना है, आपको अपने पीआई एपीआई पे जाना है। ये ये रहा PI42 API का, और यहाँ पर आपको इस तरीके से एपीआई दिखेगी। आपको इसे ऑन कर लेना। अगर आप इसे ऑन नहीं करोगे तो ऑर्डर नहीं जाएंगे। तो अगर आप मल्टी अकाउंट एपीआई ऐड करना चाहते हो तो मल्टी अकाउंट एपीआई भी ऐसे ही ऐड करोगे और सबको ऑन कर लोगे। जो जो एपीआई ऑन होगी, जो भी ऑर्डर डालोगे उन अकाउंट के अंदर सेम ऑर्डर पहुंच जाएगा। बाकी आप क्वांटिटी को मैनेज कर सकते हो मल्टीप्लायर की हेल्प से। इसके लिए मैं आपको बाद में बता दूंगा, या आप हमारी सपोर्ट टीम से कांटेक्ट कर सकते हो। तो अभी के लिए मैं आपको बेसिकली जो नॉर्मल ऑर्डर होते हैं किस तरीके से जाते हैं TradingView से, वो बताने वाला हूँ। तो हमने एपीआई ऑन कर ली। उसके बाद आपको क्या करना है, डैशबोर्ड पे आना है। डैशबोर्ड पे आने के बाद अपना ये सीक्वेंस बाबू का इसे कॉपी कर लेना है। इसे कॉपी करने के बाद आपको TradingView पे जाना है, जहाँ पर मैंने पहले से चार्ट खोल रखा है, और यहाँ पर आपको कोई भी इंडिकेटर लगा देना, उस पर अलर्ट्स बना देने। जब भी अलर्ट्स आएंगे आपके ऑर्डर लग जाएंगे। पीसी ऑन हो ऑफ हो वो मैटर नहीं करता, लाइट आ रही हो इंटरनेट हो वो मैटर नहीं करता, आपको बस अलर्ट्स बना देने। और आप चाहो तो पीसी बंद कर दोगे, लाइट बंद कर दोगे, सब कुछ मतलब बंद कर दोगे, उसके बाद भी आपके ऑर्डर आएंगे। अभी मैं आपको किसी इंडिकेटर पे ऑर्डर लगा के नहीं दिखा रहा क्योंकि उसके सिग्नल धीरे धीरे आएंगे और, और वीडियो लंबी बन जाएगी, इसलिए मैं एक जो आ, हम हर बार लेता हूँ वो कॉन्सेप्ट ले रहा हूँ। एक हॉरिजेंटल लाइन लेंगे, ये मैंने हॉरिजेंटल लाइन ली, राइट क्लिक करा, ऐड अलर्ट करा और नोटिफिकेशन में जाके सबसे पहले मेरे को वेबहुक चेंज करना है, जो कि मैंने कॉपी करा था आपके सामने, वो वेबहुक ऐड कर दिया। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर एक सेंटेक्स डालना है। तो पहले मैं इसका नाम दे देता हूँ as a tag, alerts name long दे दिया, यहाँ सेंटेक्स डालना है। सेंटेक्स के लिए आप इस पेज पे आओगे और सेंटेक्स पेज पे जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने इस तरीके का सेंटेक्स पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको फाइंड करना है PI42, इस पर क्लिक करते के साथ ही आपके सामने कई सारे ऑर्डर आ जाएंगे। तो जब जो सबसे ज़्यादा ऑर्डर लगाया जाता है वो फुल्ली ऑर्डर लगाया जाता है। इसका काम क्या होता है, पुरानी पोजीशन को क्लोज करना, नई पोजीशन को ऐड करना। तो हम क्या करते हैं, हम अभी इसी सिंबल पे काम करेंगे। तो मैं एज अ टीज कॉपी करके डाल देता हूँ, क्वांटिटी दस डाल देता हूँ, बाय कर लेता हूँ एंड टी पी एस एल भी आप लगा सकते हो, जनरेट कर लेता हूँ, ऑप्शनल है। तो अब इस सेंटेक्स का काम क्या है, पुरानी पोजीशन को क्लोज करना और नई पोजीशन बाय की दस क्वांटिटी से लगाना। तो मैं कॉपी कर लेता हूँ इस सेंटेक्स को और यहाँ पर इसके अंदर डाल देता हूँ और डालने के बाद इसे क्रिएट कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखोगे लॉन्ग नाम से कलर्स आ जाएगा। एक हॉरिजेंटल लाइन और ले लेता हूँ मैं और इसका कलर मैं कर देता हूँ रेड, जिससे आपको पता चले ये सेल का सिग्नल है। तो मैंने रेड कर दिया, एक अलर्ट्स और बना लेता हूँ एंड सेम। अब एक बार जब हमने वेबहुक डाल दिया वो बाय डिफ़ॉल्ट सेट हो जाता है, जब तक आप अलर्ट्स को डिलीट नहीं मार रहे तो दोबारा आपको वेबहुक डालने की जरूरत नहीं, बट आप चाहो तो आप डाल सकते हो। अब मैं यहाँ शॉर्ट लिख देता हूँ, आप चाहो तो शॉर्ट के बदले कुछ और भी लिख सकते हो, ये टैग है। तो यहाँ पर सेंटेक्स डालना है। सेंटेक्स जनरेटर पे जाएंगे हम दोबारा। अभी हमने लॉन्ग का सेंटेक्स बनाया था बाय का, अब शॉर्ट का बनाना है तो सेल पे क्लिक कर देंगे। आप चाहो तो पूरी प्रोसेस दोबारा से कर सकते हो, जनरेट करेंगे तो आ गया टीटी सेल। टीटी का मतलब होता है ट्रांजेक्शन टाइप सेल। ये हो गया, कॉपी करा और हमने यहाँ पर ये डाल दिया, क्रिएट कर दिया। तो आपके दो अलर्ट्स बन गए। इसी तरीके से आप इंडिकेटर में एक लॉन्ग का और एक शॉर्ट का बनाते हो और वो सिग्नल अपने हिसाब से देता है। पर ये इंडिकेटर नहीं है, हॉरिजेंटल लाइन है और ये काम ऐसे करती है कि जब ये कैंडल इस लाइन से टच होगी तो अलर्ट्स आएगा। और अभी ये लाइन बहुत दूर है तो मेरे को इस कैंडल के पास ले जानी पड़ेगी जिससे टच हो जाए और ऑर्डर आ जाए। तो सबसे पहले मैं आपको इनके प्लेटफॉर्म पे ले चलता हूँ और एक बार रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर कोई भी ऑर्डर नहीं है पोजीशन बुक के अंदर। तो हम पहले सबसे पहले लॉन्ग की लाइन को ट्रिगर कराएंगे, इस लाइन को पास ले जाते हैं। ये एज अ डेमो है, आपको इंडिकेटर पे काम करना है। ये हॉरिजॉन्टल लाइन बार बार बता रहा हूँ, एज अ डेमो है। अगर आप लेवल पे काम करते हो तो आपके लिए सही है कि आपने एक लेवल लगा दिया, इस लेवल पे मार्केट आए तो आपके ऑटोमेटिक बाय हो जाए तो ऑटोमेटिक हो जाएगा। बट कई लोग पूछते हैं कि ये हॉरिजॉन्टल पे काम करता है। TradingView पे मिलियंस ऑफ इंडिकेटर है, जिन भी इंडिकेटर के अंदर अलर्ट डल सकते हैं आप उन पे सब पे काम कर सकते हो। आप चाहो तो अपना खुद का भी बना सकते हो, ठीक है जी। इनके लिए बहुत सारी मैंने वीडियो बना रखी है। तो अभी के लिए मैं लाइन इधर लेके आ जाता हूँ। जैसे मैं इधर लाइन लेके आया, इधर अलर्ट्स आएगा और जैसे अलर्ट्स आएगा वो मैं आपको दिखा दूंगा। तो अभी हमारे पास अलर्ट्स आया नहीं है। लोग, अच्छा लोग इधर बनते हैं तो लॉग मैंने कर दिया, जैसे ये लाइन के नीचे आ गया। रुक जाओ, मैं लाइन के पास बिल्कुल ले आऊँ। तो जो भी लोग बनेंगे आई थिंक इधर बनेंगे, देख लेते हैं। हाँ, ये अलर्ट्स आया, एक अलर्ट्स आया। अब हम चलते हैं इस पर। तो अब देखो दस क्वांटिटी से बाय हो गया, क्योंकि हमने दस क्वांटिटी का लगाया था। तो X R P U S D T दस क्वांटिटी से बाय हो गया। अब हमारा जब भी शॉर्ट का सिग्नल आएगा इस पोजीशन को एक काट देगा और नई शॉर्ट की पोजीशन ऐड कर देगा। अगर होगी तो, अगर मतलब काटेगा जब जब पोजीशन होगी, अदरवाइज शॉर्ट की पोजीशन तो लगाएगा ही लगाएगा। तो इसके लिए क्या करते हैं, हम इधर गए, अब लॉन्ग की लाइन को हम साइड कर देते हैं और शॉर्ट की लाइन को हम इससे टच करवाते हैं। जैसे अलर्ट्स आएगा आपको, जैसे मैंने बताया था यहाँ पर ये आ गया और हम जाते हैं इधर। तो देखो पुरानी पोजीशन को काट दिया, नई पोजीशन ले ली। अब इसको सही से देखने के लिए मैं क्या करता हूँ, स्क्रीन को स्प्लिट कर देता हूँ। तो पहले तो मैं इन चीज़ों को डिलीट मार देता हूँ जिससे मैं आपको ईजिली दिखा पाऊँ, और इस स्क्रीन को बाहर निकाल लेता हूँ। कंट्रोल जेड करके इसको मैं साइड में लेके आ जाता हूँ। ये एक मिनट मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये मैं साइड में लेके आ जाता हूँ और TradingView वाली स्क्रीन है इसे भी मैं राइट साइड में लेके आ जाता हूँ। तो इस तरीके से मैं लेके आ गया। अब आप देखो, आपको एक लाइव पहले भी दिखा चुका हूँ और दोबारा दिखा रहा दिखा रहा हूँ। तो अगर आप देखोगे यहाँ पर, क्योंकि स्क्रीन थोड़ी सी छोटी हो गई है तो आपको इतना नहीं दिख रहा होगा, पर आपको यहाँ दिख रहा होगा कि ये जो पोजीशन है वो शॉर्ट में डली हुई है। अब मैं जैसे ही इस पर क्लिक करूँगा और इस लाइन को इधर ले जाऊँगा, यहाँ पर अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स आया, ये पोजीशन कटेगी और नई पोजीशन आ जाएगी। देखो पहले रेड था वो ग्रीन हो गया, इससे पता चल रहा है कि लॉन्ग की पोजीशन आ गई। इस तरीके से आप ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर सकते हो। एंड जो भी आपके इंडिकेटर है, जो भी आपकी स्ट्रैटेजी है TradingView पर मिलियंस ऑफ स्ट्रैटेजी है, मिलियंस ऑफ इंडिकेटर है, अगर आपके माइंड में कुछ आ रहा है तो वो आप बना सकते हो। तो इस तरीके से आप ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर सकते हो। आई होप आपको सारी चीज़ें पता चल गई होगी कि ऑर्डर्स कैसे लगाते हैं एंड एपीआई कैसे ऐड कर सकते हैं। एंड साथ में मैं आपको बता दूं, यहाँ पर कई सारे ऑर्डर होते हैं। तो मैंने जो अभी आपको दिखाया है वो दिखाया आपको फुल्ली एल्गो जो मोस्टली यूज़ होता है। अगर आपको लिमिट ऑर्डर लगाना है आप लिमिट ऑर्डर लगा सकते हो, आपको मार्केट ऑर्डर लगाना ओनली मार्केट लगा सकते हो। आपको क्लोज करनी है पोजीशन, कई बार होता है कि आपने टीपीएसएल लगा रखा अपने इंडिकेटर के अंदर और जब भी वो ट्रिगर होता है आप टीपीएसएल क्लोज हो जाए आपकी पोजीशन तो क्लोज कर सकते हो, कैंसिल कर सकते हो। इसी तरीके की सारी चीज़ें होती हैं। एंड आगे चल के जो भी एक्सचेंज की तरफ से अपडेट आएंगे या आ, कोई रिक्वायर्ड फीचर होगा वो मैं डाल दूंगा। अभी के लिए आप इस पर काम कर सकते हो, ये चीज़ लाइव होगी। Thank you for watching this video and bye.